नमस्कार, जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं NEWS JHARKHAND. चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को।
ईडी ने डीजीपी और अस्पताल प्रबंधन को लिखा लेटर, कहा पूजा और पंकज पर रखी जाए कड़ी नजर। निलंबित आईएएस pooja singhal को सांस लेने में तकलीफ होने के बाद रिम्स में भर्ती कराया गया है। वहीं सीएम के विधायक प्रतिनिधि Pankaj Mishra को रिम्स से रेनपास शिफ्ट किया गया है। इन दोनों पर इस पर ईडी ने कड़ी निगरानी करने की योजना बना ली है। ईडी ने दोनों की गतिविधियों पर नजर रखने के लिए डीजीपी और अस्पताल प्रबंधन को पत्र लिखा है, जिसमें कहा गया है कि दोनों पर निरंतर नजर रखा जाए। pooja singhal मामले में रिम्स निदेशक और Pankaj Mishra के मामले में सीआईपी निदेशक को ईडी ने पत्र लिखा है। पत्र के जरिए दोनों पर नजर रखने का निर्देश दिया है। डीजीपी नीरज सिन्हा को कहा गया है कि न्यायिक हिरासत में इलाजरत Pankaj Mishra और pooja singhal की गतिविधियों पर नजर रखी जाए। दरअसल यह कदम इसलिए भी उठाया जा रहा है क्योंकि जब Pankaj Mishra रिम्स में थे उस वक्त उन्होंने कई लोगों से फोन पर बातचीत की थी, कई लोगों से मुलाकात की थी। ऐसे में Pankaj Mishra पर गवाहों को धमकाने, साबुत के साथ छेड़छाड़ करने का आरोप लगा है। जस्टिस संजय कुमार मिश्रा होंगे झारखंड के नए चीफ जस्टिस। उत्तराखंड हाईकोर्ट के senior justice Sanjay Kumar Mishra Jharkhand high court के चीफ जस्टिस होंगे। सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम की हुई बैठक में जस्टिस मिश्रा को झारखंड हाईकोर्ट का चीफ जस्टिस बनाने का निर्णय लिया गया। कॉलेजियम ने केंद्र सरकार से जस्टिस मिश्रा को चीफ जस्टिस बनाने की अनुशंसा की है। उल्लेखनीय है कि पूर्व में कॉलेजियम ने 28 सितंबर 2022 को जस्टिस मिश्रा को झारखंड हाईकोर्ट में न्यायाधीश के पद पर नियुक्ति करने की अनुशंसा की थी। उल्लेखनीय है कि झारखंड हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस डॉक्टर रविरंजन का कार्यकाल 19 दिसंबर को समाप्त हो रहा है। जंगली हाथी का उत्पात, बोकारो में हाथी ने एक महिला को पटक कर ले ली जान, इलाके में दहशत। बड़ी खबर बोकारो से, जहां गोमिया प्रखंड के झुमरा पहाड़ के तलहटी पर बसे अंबाटांड़ में जंगली हाथी ने महिला को पटक कर जान ले ली। घटना के बाद गांव में दहशत का माहौल है। स्थानीय लोगों ने वन विभाग को घटना की सूचना दे दी है। बताया जा रहा है कि गोमिया प्रखंड के अंबाटांड़ में एक महिला को हाथी का शिकार होना पड़ा। हाथी ने महिला को पटक पटक कर जान ले ली। वही घटना से परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। स्थानीय लोगों ने वन विभाग को जानकारी दे दी है। घटना अति उग्रवाद प्रभावित गोमिया प्रखंड के झुमरा पहाड़ के तलहटी पर बसी अंबाटांड़ की है। जानकारी के मुताबिक महिला रात के करीब 1 बजे घर से बाहर आंगन में निकली थी। इसी दौरान पहले से मौजूद हाथी ने महिला को अपने सूंड में पकड़कर उठाते हुए आंगन के बाहर ले गया और उसे पटक कर जान ले ली। स्थानीय लोगों ने घटना की जानकारी चतरोचट्टी पुलिस को दे दी है। गिरिडीह में आयकर विभाग की बड़ी कार्रवाई। आयकर विभाग ने गिरिडीह में एक साथ 3 बड़ी कंपनियों में मारा छापा। मनी लॉन्ड्रिंग से जुड़े कई बड़े खुलासे संभव। आयकर विभाग ने बुधवार की सुबह गिरिडीह में कई ठिकानों पर छापेमारी की है। इस बड़ी कार्रवाई की योजना लंबे समय से बनाई जा रही थी। इसे इतना गुप्त रखा गया कि कई अधिकारियों को इस संबंध में जानकारी नहीं थी। नामचीन टीएमटी मोंगिया स्टील समूह के कई ठिकानों पर यह छापेमारी की गई। आयकर विभाग की टीम की बुधवार की सुबह से छापेमारी शुरू है, जो लंबी चल सकती है। आयकर विभाग ने 3 कंपनियों के यहाँ छापेमारी की है, जिनमें 3 कंपनी मोंगिया, सलूजा स्टील, लाल फेरो शामिल हैं। यह छापेमारी आयकर विभाग के वरीय अधिकारी प्रदीप डुंगडुंग के नेतृत्व में की जा रही है। मोंगिया स्टील समूह के संतपुरिया के साथ साथ उसके औद्योगिक इलाकों के कई ठिकानों पर छापेमारी जारी है। मोंगिया समूह के चेयरमैन डॉक्टर गुणवंत सिंह सलूजा के घर और कोलकाता के ठिकानों के साथ कंपनी में एक साथ छापेमारी की जा रही है। लाल फेरों में भी अहल सुबह से कार्रवाई शुरू हुई है।
खबरों में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर।
जामताड़ा में कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा में जमकर हंगामा, विधायक इरफान समर्थकों ने काटा बवाल। जामताड़ा में बुधवार को कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा के दौरान जमकर हंगामा हुआ है। प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर के समक्ष विधायक इरफान अंसारी के समर्थकों ने जमकर नारेबाजी की। इस दौरान कांग्रेस कार्यकर्ता और विधायक समर्थकों के बीच काफी देर तक झड़प जैसी हालत भी बने रहे। प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर के सुरक्षा कर्मियों के साथ भी विधायक समर्थकों ने धक्का मुक्की की। प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर सभी कार्यकर्ताओं से शांत होने की गुजारिश करते रहे, लेकिन विधायक इरफान अंसारी के समर्थकों ने यात्रा में शामिल कार्यकर्ताओं से माइक छीन लिया और नारेबाजी करने लगे। माइक पर विधायक समर्थकों ने नारा लगाया कि जो हमसे टकराएगा चूर चूर हो जाएगा। जवाब में जिला अध्यक्ष हरिमोहन मिश्रा के समर्थकों ने भी नारेबाजी शुरू कर दी। काफी देर तक हंगामा होता रहा। रेल मंत्री से मिले सांसद संजय सेठ, रांची रेलवे स्टेशन के विकास पर की चर्चा। सांसद संजय सेठ ने नई दिल्ली में रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव से मुलाकात की। इस मुलाकात के दौरान सांसद ने रेल मंत्री से रांची संसदीय क्षेत्र के रेलवे स्टेशन के विकास पर चर्चा की। इसके साथ ही सांसद ने चांडिल, खलारी, टाटी सिल्वे, सिल्ली, पिस्का, नगड़ी सहित अन्य स्टेशनों के विकास के साथ साथ यात्री सुविधाओं के विस्तार और ट्रेन ठहराव आदि मुद्दे मंत्री के समक्ष रखी। सांसद ने ट्रेन ठहराव नहीं होने से हो रही समस्याओं से रेल मंत्री को अवगत कराया। इसके अतिरिक्त रांची लोकसभा क्षेत्र में विभिन्न स्थानों पर बनने वाले रेल ओवरब्रिज और अंडरपास को लेकर विस्तृत चर्चा की। रेल मंत्री से मुलाकात के बाद सांसद ने बताया है कि रेल मंत्री ने रांची लोकसभा क्षेत्र से जुड़ी समस्याओं को गंभीरता से सुना है और उसके त्वरित समाधान की दिशा में पहल करने की बात कही है। बहुत जल्द सकारात्मक परिणाम मिलेंगे। जेल प्रशासन का ईडी को दो टूक, अनुमति के बाद ही फुटेज। रांची के बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा में ईडी के अधिकारियों को वीवीआईपी सुविधा देने को लेकर जेल प्रशासन और ईडी आमने सामने हैं। ईडी ने रांची जेल की सेल की सीसीटीवी फुटेज की मांग की थी। इसके बाद जेल प्रशासन ने कोर्ट की शरण ली थी। इस मामले में पीएमएलए कोर्ट ने जेल प्रशासन को सीसीटीवी फुटेज देने का निर्देश दिया था, लेकिन जेल प्रशासन से जब ईडी ने फुटेज की मांग की तो प्रशासन ने फिलहाल फुटेज देने से इनकार कर दिया। ईडी के अधिकारियों ने मंगलवार को भी इस संबंध में जेल प्रशासन से फुटेज की मांग की। तब बताया गया कि जेल आईजी को अब तक विभागीय अनुमति नहीं मिली है, ऐसे में फुटेज नहीं दिया जा सकता। विभागीय अनुमति मिलने के बाद ही ईडी को फुटेज देने की बात कही गई है।
स्मार्ट मीटर के उपभोक्ताओं को नहीं देना होगा शुल्क। बिजली उपभोक्ताओं को नया स्मार्ट मीटर लगाने व पुराने मीटर को हटवाने के लिए कोई शुल्क नहीं लगेगा। यह सूचना झारखंड बिजली वितरण निगम लिमिटेड ने रांची शहरी उपभोक्ताओं के लिए जारी किया। बताया नया स्मार्ट मीटर घर के बाहर मुख्य द्वार पर लगाया जाएगा। यह meter M S Genus power infrastructure limited के द्वारा लगाया जा रहा है। नया स्मार्ट मीटर की विशेषता है कि यह पुराने मीटर की तुलना में अधिक उपयोगी है। सरायकेला थाना का ग्रामीणों ने किया घेराव, दुष्कर्म आरोपी की गिरफ्तारी की मांग। सरायकेला थाना के सामने ग्रामीणों ने विरोध प्रदर्शन किया है। यह विरोध प्रदर्शन छात्रा के साथ हुए दुष्कर्म और यौन शोषण के आरोपी की गिरफ्तारी की मांग को लेकर ग्रामीणों ने किया। पीड़िता के परिजनों ने आरोपी युवक के खिलाफ लिखित शिकायत की है। इसके बावजूद अब तक आरोपी की गिरफ्तार नहीं हुई है। बताया जा रहा है कि बड़ा जो है कागड़ा के रहने वाले युवक संजय महतो ने छात्रा के साथ कॉलेज जाने के दौरान दुष्कर्म की घटना को अंजाम दिया है। विरोध प्रदर्शन के दौरान पुलिस प्रशासन के खिलाफ स्थानीय लोगों ने जमकर नारेबाजी की। सरायकेला नगर पंचायत उपाध्यक्ष मनोज चौधरी, सरायकेला प्रखंड उप प्रमुख वासुदेव महतो और छात्र नेता अभिषेक आचार्य के नेतृत्व में लोग सरायकेला थाना पहुंचे और गिरफ्तारी की मांग को लेकर प्रदर्शन किया। छात्रा के परिजनों ने आरोपी युवक के खिलाफ लिखित शिकायत की है। साहिबगंज में दो ड्रग्स तस्कर गिरफ्तार, 600 ग्राम गांजा बरामद। राधानगर थाना की पुलिस ने बड़ी कार्रवाई करते हुए 600 ग्राम गांजा के साथ दो तस्करों को गिरफ्तार किया है। पुलिस ने बताया है कि तस्करी की गुप्त सूचना मिली थी। इस सूचना के आधार पर पुलिस की टीम जंगलपाड़ा गांव में छापेमारी की। इस छापेमारी के दौरान दो तस्करों को 600 ग्राम गांजा के साथ गिरफ्तार किया गया है। सफाई मजदूर संघ ने हड़ताल वापस ली। रांची नगर निगम सफाई मजदूर संघ ने बुधवार को प्रस्तावित मसाल जुलूस और 15 दिसंबर से बेमियादी हड़ताल को वापस ले लिया है। संघ की मंगलवार को बकरी बाजार स्टोर परिसर में हुई आम सभा में यह निर्णय लिया गया। बताया गया है कि 12 दिसंबर को सफाई कर्मचारियों की जायज मांगों को लेकर निगम के उपनगर आयुक्त के साथ हुई वार्ता में कई मामलों पर चर्चा हुई थी। इनमें कोरोना काल के तीन माह की प्रोत्साहन राशि शनिवार तक देने का वादा निगम प्रशासन की ओर से हुआ है। अन्य मुद्दों पर भी सहमति बनी। वहीं प्रशिक्षण प्राप्त अकुशल सफाई कर्मियों को अर्धकुशल कार्मिक का वेतन देने, सुपरवाइजरों की मानदेय में तीस प्रतिशत तक की बढ़ोतरी और हर दिन एक लीटर पेट्रोल समेत प्रतिवर्ष दस प्रतिशत वेतन बढ़ाने, स्थायी कर्मचारियों के लिए एमएससीपी का लाभ देने पर सहमति बनी थी। एक करोड़ पैंसठ लाख रुपए गबन मामले में कार्यपालक अभियंता सालिग्राम सिंह गिरफ्तार। एक करोड़ पैंसठ लाख रुपए गबन मामले में तत्कालीन कार्यपालक अभियंता सालिग्राम सिंह को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। चतरा जिले में सालिग्राम सिंह 2007 से लेकर 2012 तक पदस्थापित थे। इस दौरान में उन्होंने चौपारण चतरा मार्ग चौड़ीकरण को लेकर टेंडर निकाली थी, जिसमें ठेकेदार ने एक करोड़ पैंसठ लाख रुपए का बैंक गारंटी पेपर फर्जी शामिल किया था। जानकारी के मुताबिक प्रारंभिक जांच में बैंक ने गारंटी पेपर को सही बताया था। योजना प्रारंभ करने के बाद ठेकेदार ने काम रोक दिया। कई बार पत्राचार के बाद जब ठेकेदार ने काम शुरू नहीं किया तो तत्कालीन अभियंता प्रमुख ने पथ प्रमंडल के तत्कालीन कार्यपालक अभियंता को बैंक गारंटी पेपर की जांच फिर से कराने का आदेश दिया था। जांच में बैंक गारंटी पेपर फर्जी मिला था।
धनबाद के कचरा गोदाम में लगी भीषण आग, मची अफरा तफरी। बाघमारा थाना क्षेत्र के डुमरा सायर बांध के पास स्थित कचरा गोदाम में मंगलवार की देर रात भीषण आग लग गई। आग की लपटें आसमान को छूने लगी। आग की लपटों और धुआं देख स्थानीय लोगों में अफरा तफरी मच गई। हालांकि ढाई घंटे बाद बीसीसीएल की दमकल पहुंची और फिर आग पर काबू पाया गया। कचरा गोदाम के आसपास स्थित घर वाले बिजली कनेक्शन काट कर बाहर की तरफ भागे। स्थिति यह हो गई कि स्थानीय लोग अपने अपने कार, बाइक और गैस सिलेंडर को लेकर इधर उधर भागने लगे। इससे घटनास्थल पर अफरा तफरी मच गई। घर की महिलाएं डर से सड़क पर आ गई।
तो ये थी आज की झारखंड के टॉप बड़ी खबरें। इसी तरह झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर देखने के लिए आप हमारे चैनल NEWS JHARKHAND चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, फिर मिलते हैं नेक्स्ट न्यूज में।